तो अगर आप Breza ZXI Plus याने की Top Model Smart Hybrid SUV खरीना चाहते हैं तो इसमें क्या लगानी चाहिए आपको तो गाड़ी का लुक्स वाइस काफी अच्छा है LED प्रोजेक्टर, Headlamps, LED Foglamps ये सब सारी चीज़ आपको मिलेंगे तो आपको फ्रेंड में ये जो क्रोम देख रहा है आप ये थोड़ा सा लगा सकते हैं ताकि गाड़ी थोड़ा सा attractive looks हो जाए फ्रेंड में skid plates, undercladding ये सब तो रहती है आप bonnet में ये side scoop हो गई undercladding SUV को थोड़ा और bold और muscular बनाने के लिए इस type की design आप लगा सकते हैं तो की गाड़ी बहुत ही अच्छा दिखे ये side bidding आप देख सकते हैं ये भी बहुत ही अच्छा दिखता है और ये पूरी connected है side skid plate से जो की अच्छा दिखता है और दर्वाजा में handle chrome मत लगाई है chrome वाला बहुत ही जमिला होता है निकल भी जाती है अब ये stylist rain visor chrome वाली लगा सकते हैं आप क्योंकि looks wise बहुत अच्छी दिखती है और यहाँ पे rear में आप देख सकते हैं रूफल शार्फिन एंटिना ये इन्बेड आती है company आपको देगी लगी हुई ये आप chrome बेडिंग डिक्की पे और वैक डोर पे यानि और rear पंपर में भी लगा सकते हैं जो की बहुत ही सुन्दर और अच्छा दिखता है अब सबसे बढ़िया ये चीज़ है waterproof 3D mat boot space के लिए तो आप जितना भी समान रखे तो आपका boot space ठीक रहेगा fiber टूटेगा नहीं अब ये जो है window frame kit कोई भी ब्रेजा model में नहीं मिलती है ये window frame kit लगाने से गाड़ी थोड़ी सी premium दिखती है अब interior में देखिए sit covers ये बहुत ही important part होता है six airbags आपकी car में है sit covers आपको यही वाली लगानी पड़ेगी बाके interior सा और मोटा और grip अगर आपको चाहिए तो अब यहां पे भी waterproof 3D mats देखिए बहुत ही अच्छा ब्रेजा का और LED illumination lights भी लगी होई है तो overall देखेंगे तो ज्यादा कुछ लगाना नहीं है यहां पे भी street covers बहुत ही अच्छा fitting है और 3D mats यहां पे भी लगी होई है ये budget आपका बहुत ही कम में अराम से 20,000 में पूरी गाड़ी modify हो जाएगी 20-25,000 में आप ले सकते हैं ये kit सारा लगा सकते हैं ZXI plus top model में और LXI VXI में क्या लगाना है वो भी मैं आपको जरूर वीडियो में दिखाऊंगा